नमस्कार दोस्तों तो आज में लेकर के आई हूँ धाबा स्टाइल चिकन जिसके लिए हाफ केजी चिकन लिया है मैंने और उसको दही लहसुन और अद्रक के पेस्ट में मारिनेट कर दिया है करीबन एक घंटे तक चार प्याज लिये हैं जिसको लंबे लंबे रफली चॉप कर लिया है मैंने कडाही में मस्टर्ड ओयल यानी सरसो का तेल डाला है और इसके अंदर हम प्याज को भूनेंगे तो चिकन जो धाबा स्टाइल चिकन है वो सरसो तेल में ही टेस्टी लगती है पर अगर अगर आप सरसो का तेल नहीं पसंद करते तो आप रिफाइन में भी बना सकते हैं तो इसको हम इस तरीके से भूनेंगे और यह बहुत ही टेस्टी बहुत ही लजीज चिकन बनने वाली है बिल्कुल जैसे धाबा में बनता है उस तरीके से तो वीडियो में अंद तक बने रहें और चि अब मुटा मोटा रफ़ली चौप कर सकते हैं तो यह देखिए इस तरीके से हम इसको भून रहे है बहुत ही तेस्टी लगनी जाए है यह इस सटेज के हमारा ही प्याज को आगई है भूनते आप देख सकते हैं मैं आपको करीब से दिखा रही हैं उसे अब क्या करेंगे इसमें हम बे लेफ यानि तेजपत्ता कुछ खड़े मसाले डाल देंगे जैसे डाल चीनी, लॉंग की तीन-चार कलिया, काली मिर्ट, छोटी लाईची और बड़ी लाईची ये जो खड़े मसाले हैं ये जरूर डालिएगा तभी जो चिकन है वो बिल्कुल ढाबा स्टाइल वाली बनने वाली है, बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, तो इन सभी खड़े मसाले को हम डाल देंगे इस प्याज के अंदर और इसको करीबन एक से दो मिनट तक अच्छे से भूल लेंगे, ये देखिए इस तरीके से, बस और क्या वहती फटाफट बनती है ये चिकन बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता बनाने में, मतलब आप ये माल लीजे कि हाफे नावर में ये चिकन बनकर तयार हो जाएगी ध्यान रखे कि फ्लेम को हम स्लो टो मीडियम रखेंगे तो अब हम हमारी जो चिकन थी न वो मारे नेट हो गई थी, एक घंटे तक माने रखा था दही और लहसुन अद्रक थोड़ा सा लहसुन अद्रक डाला था, जादा नहीं डाला था तो मारे नेट हो गई थी, अब हम इसको इसके अंदर डाल देंगे ये देखिए और बस इसको भूनेंगे अच्छे तरीके से नमक डाल दीजे स्वाद के नुसार सौदा नुसार नमक डाल दे आप इसके अंदर और ये थोड़ा सा रेड चिली पाउडर मैं डाल रही हूँ और ये कुटी हुई लाल मिर्च है जो की मेरे घर की कुटी हुई है अगर आपके पास घर की कुटी हुई नहीं है तो आप बाजार वाली लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं फिर हम डालेंगे हल्दी पाउडर बहुत ही अच्छा कलर भी आने वाला है इससे और बहुत ही जटबट बनके तयार होने वाली है आप इसको जो है वो रोटी के साथ खा सकते हो नान के साथ खा सकते हो, अब मैंने कश्मिरी लाल मेच पाउडर डाला है, इससे कलर इसका बहुत अच्छा आने वाला है, तो अब हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, कुमिन पाउडर, इस तरीके से अब हम सूखे मसाले डाल रहे हैं इसके अंदर, इस स्टेज पर देखिए, आ चुकी है, इस समय हम डालेंगे चिकन मसाला, एक चमच भर के हम चिकन मसाला डालेंगे, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल भी स्किप्ट ना करें, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आने वाला है, अब हम डाल देंगे चिकन मसाला और चिकन मसाला डालने के बाद भी हम इसको बहुत अच्छे तरीके से स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, यह देखिए, जब तक कि तेल ना छोड़ दे, जो हमारा चिकन है जब तक कि तेल ना छोड़ दे, और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक लाइक सब् पानि डालूँगी, थोड़ा सा पानी मतलब आप यह मालीजे कि हाफ पक के आसपास इसके अंदर पानी डाला है, ओल्मूस्च चीकन डन है बिल्कुल, तो बस और क्या, तो हाफ कप के आसपास इसमें पानी डाल दिया है और इसको हम फिर से थोड़ा सा पका लेंगे, बिल्कुल गर्मा गरम जो है वो बिल्कुल तयार है चिकन देखिए बिल्कुल बहुत ही बढ़िया चिकन तयार है धाबर स्टाइल वाली है है ना बढ़िया तो बस